prahar times की न्यूज़ देखने के लिए फेसबुक पर लाइक करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।
मैं हूं Firoj Hashmi, आप देख रहे हैं prahar times. patang के मांझे से एक 17 वर्षीय स्टूडेंट की गला कट गया, युवक बुरी तरह जख्मी हो गया। पाबंदी के बाद भी शहर में चोरी छिपे बिकते हैं मांझा। पतंगबाजी का शौक जिंदगी पर किस तरह से भारी पड़ गया है, इसका उदाहरण सामने है। मानकापुर पुलिस थाने के गोधनी रोड परिसर के पास 17 वर्षीय आदित्य संतोष भारद्वाज अपने बाइक से ट्यूशन क्लासेस के लिए जा रहा था। रास्ते में मांझे का शिकार हो गया। स्टूडेंट के गले को चीरता हुआ मांझा निकल गया। इस हादसे से उसका गला बुरी तरह से कट गया और उसे तुरंत ही परिसर के लोगों ने घायल अवस्था में नज़दीकी हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया, जिसका इलाज जारी है। आदित्य MSc IT की पढ़ाई कर रहा है। इसके पहले आदित्य के पिता की 5 महीने पहले ही कोरोना के चलते मौत हो गई है और अब परिवार पर इस घटना के बाद दुखों का और पहाड़ टूट पड़ा है। पुलिस ने नायलॉन मांझे बेचने वालों पर खानापूर्ति कार्रवाई कर रही है, जबकि पतंगबाजी पर पाबंदी है, मगर नायलॉन मांझा बेचने वाला चोरी छिपके बेचता है और खरीदने वाले खरीदते हैं और पतंगबाजी करते हैं। लेकिन ये नायलॉन मांझा कितना खतरनाक है ये सबको नहीं पता है। चाकू से ज़्यादा धार और खतरनाक नायलॉन मांझा है जो एक 17 साल के स्टूडेंट की गला काट दी। तो आप भी हो जाएं सावधान और इसी के साथ समाज राजनीति से जुड़ी हुई खबरों को देखने के लिए देखते रहें prahar times.